हाई गाइस वेलकम टूमा यूटूब चैनल आज किस वीडियो में बताऊंगा कि यदि आप जॉब के लिए अपलाए कर रहे हैं तो TCS NQT 2023 आपको राइस्टेशन क्या उसका क्रेडिया है आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं सबसे पहले आपको क्या करना गूग सकते हैं इस तरह का ओफीशल पीज आपको सामने आ जाता है अब आप देख सकते हैं इसके अपलाए करने की जो डेट है वाट 20 सप्टेमबर के पहले आप अपलाए कर सकते हैं जो की पैट प्रमोशन के लिए है और इसका टेस्ट होने वाला है 2nd October 2023 को स्क्रीन को स्कॉल कर लिए आप देख सकते हैं आपकी जो पैकेज है 1.6 लेक प्लस जॉब आपको देखने को मिलेंगी और 2700 प्लस कोपरेटर आपको इसमें मिलेंगे 23 इंडर्स्टीज जो की आईटी सेक्टर की हैं और देख सकते हैं आप यहां पे 19 LPA का जो हाइस्ट पैकेज आपको देखने और यहां पे आप पैड भी कर सकते हैं, पैड करने के लिए आपको क्या करना है, स्क्रीन को स्कॉल कर लेना है, आप देख सकते हैं, पैड प्रमोशन करके आप फॉर्म को भर सकते हैं, जॉब अप्लाय करने के लिए, इसमें क्या होगा, आपको एक बार टेस्ट प्रैटिस कर यह होता है उसके बाद यमु टेस्ट नहीं अप्लाकर सकते लब प्थ ही इसके बाद upfront झिराए या देखे अजी 1 रूपार है तुसके बाद आप दो के लिए डिए टिर सकते हैं कि स्टुटेर्प इillikum होते हैंους सब्सक्राइव होемス किछी भी company का तो आप company के experience लगा कर अप apply कर सकते हैं इसके लिए आपको यहाँ पर free है तो आपको get start पे click करके आप यहां से form क्लिक कर सकते हैं और प्रेट के लिए आप by norm में जाके प्रेट करकी आप भर सकते हैं उसके बाद आपको score देखना होगा score और यहाँ पर free online learning coach भी द भी अपलाई कर सकते हैं 20 सप्टेम्बर लाज्ट टेट और 2 अक्टूबर 2023 को आपका एक्जाम हो जाएगा दोस्तों यह TCS की जानकारी है जो कि आपके लिए है अभी लीजिवान अत्वाप भी अपलाई कर सकते हैं और ऐसी टेक्निकल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें थैंक्यू फर वाचिंग वीडियो